नमस्कार, मैं हूँ Kumar Gajendra, JANPATH on the spot में आपका स्वागत है। एक बड़ी खबर जम्मू कश्मीर से आ रही है। जो जम्मू कश्मीर जहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकार ने और गृह मंत्री अमित शाह की एक कहा जाए कि उनके जीवट ने, विल पावर ने जिस तरीके से जम्मू कश्मीर से धारा 370 को उखाड़ के फेंक दिया और वहाँ पर लोकतंत्र की बहाली के प्रयास किए जा रहे हैं, लेकिन वही जो पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी है आईएसआई, उसको ये सब चीजें रास नहीं आ रही है। पाकिस्तान हमेशा से जम्मू कश्मीर के अंदर अपनी टांग अड़ाता रहा है और वहाँ पर अलगाववादियों के थ्रू तरह तरह की एक्टिविटीज करता रहा है। लेकिन फिलहाल हाल ही में जो जम्मू कश्मीर के अंदर एक नए तरीके की टैक्टिस जो पंजाब, जो पाकिस्तान की जो आईएसआई है खुफिया एजेंसी, उसके द्वारा एक नई टैक्टिस सामने आ रही है। बहुत खतरनाक टैक्टिस है, बहुत खतरनाक मंसूबे हैं, बहुत खतरनाक प्लानिंग है, लेकिन इसका खुलासा अब हो चुका है और हमारी जो खुफिया एजेंसियाँ हैं और खास तौर पे जो जम्मू कश्मीर की जो पुलिस है वो एक्टिव हो गई है और उसने अपना एक्शन शुरू कर दिया है। अब हम आपको बताते हैं कि जम्मू कश्मीर में आईएसआई किस तरीके की अपनी योजना को कार्यान्वित करने की कोशिश कर रही है, किस तरीके से वहाँ पर वो एक नया जम्मू और कश्मीर खड़ा करने की कोशिश कर रही है, किस तरह से वो एक धर्म विशेष के लोगों को, लोगों की संख्या वहाँ बढ़ाने की कोशिश कर रही है ताकि वो अपने मंसूबों को अपने तरीके से अंजाम दे सके। जी हाँ, जम्मू कश्मीर के अंदर जो एक खबर आ रही है, बड़ी खबर, वो है कि जम्मू कश्मीर के अंदर रोहिंग्या जो हैं उन रोहिंग्याओं को बसाने की कोशिश की जा रही है। बहुत चुपके से रोहिंग्याओं को जम्मू और कश्मीर के अंदर एंट्री करा दी जा रही है और उस एंट्री के एवज में वो आईएसआई के इशारे पर जम्मू कश्मीर की जो लड़कियाँ हैं उनकी शादियाँ रोहिंग्याओं के साथ कराकर जम्मू कश्मीर के अंदर रोहिंग्याओं को बसाने की पूरी साजिश रची जा रही है। इस साजिश का पर्दाफाश हो चुका है और खुफिया एजेंसियाँ जो है वो अब पूरी तरीके से एक्शन में आ चुकी हैं। रोहिंग्याओं को अवैध पहचान पत्र बनाकर दिए जा रहे हैं और उन्हें उनकी जो वहाँ पर लोकल लड़कियाँ हैं उनसे रोहिंग्याओं की शादी कराकर उन्हें जम्मू कश्मीर का नागरिक बनाने की कोशिश की जा रही है। ये सारा काम बाकायदा एक सिंडिकेट द्वारा कराया जा रहा है और इसमें इसके पीछे पूरे सिंडिकेट के पीछे पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई का हाथ है। जी हाँ, जरा सुनिए जो जम्मू कश्मीर के जम्मू के जो आईजीपी हैं आनंद जैन, वो क्या कहते हैं, एक बार जरा इनकी सुन लीजिए।
हमें कई दिनों से लगातार इनपुट मिल रहे थे कि जम्मू ज़िले में और ख़ासकर जम्मू जोन में इन पर्टिकुलर काफ़ी सारे मुख्तलिफ़ ज़िलों में ये जो इलीगल सेटलमेंट्स आए हैं, इनमें काफ़ी सारे लोग उनको एड और एबेट कर रहे हैं। उनके रिहाइश को उनकी जगह दे रहे हैं उनको उनको जो आधार कार्ड, सिम कार्ड और बाकी मुख्तलिफ़ तरह के जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो कि एक वैलिडिटी प्रोवाइड करते हैं किसी भी इंडिविजुअल को इस देश की बेसिक सर्विसेज एक्वायर करने के लिए, उस संदर्भ में हमने जम्मू ज़िले में करीब सात केस एफआईआर रजिस्टर की हैं और तीस से ज़्यादा जगह पर हमने सर्च की हैं, जिनमें कि उनके एडर्स और एबेटर्स को हमने पूछताछ के लिए अपनी हिरासत में अभी लिया है। और बाकी ज़िले जैसे डोडा है, किश्तवाड़ है और आपके पुंछ ज़िला है, रजौरी ज़िला है, इनमें भी इनके जो एडर्स और एबेटर्स हैं इस इस ऑफेंस के, जो ये फॉरनर्स हैं, इनके जो एडिंग और अबेटिंग के सपोर्ट के लिए लोग आए हैं, उन संदर्भ में हमने भी उनके खिलाफ भी वहाँ केस रजिस्टर किए हैं, उनमें गिरफ्तारी की है और कार्रवाई की है।
आपने सुना होगा कि किस तरीके से आईजीपी बताने की कोशिश कर रहे हैं। पुलिस ने इस मामले में 10 एफआईआर दर्ज की हैं और करीब 30 से ज्यादा स्थानों पर लगातार रेड कर रही है पुलिस। खुफिया एजेंसियाँ भी सक्रिय हैं, उनके इशारे पर भी आगे काम चल रहा है। ये सारी चीजें जब रेड की गई तो उन स्थानों से भारी मात्रा में अवैध अवैध मटेरियल बरामद हुआ है। कहां पर कितनी एफआईआर दर्ज हुई? जम्मू में सात एफआईआर इस मामले में दर्ज की गई है, डोडा में एक की गई है, रजौरी में एक की गई है और किश्तवाड़ में भी अभी तक एक एफआईआर दर्ज की जा चुकी है। ये बड़ा मामला है और इसके साथ ही रोहिंग्याओं के मददगारों पर पुलिस की तरफ से और सेना की तरफ से सर्जिकल स्ट्राइक शुरू कर दी गई है। कुछ लोगों को पुलिस ने हिरासत में भी लिया गया है। करीब चार दर्जन लोगों को पुलिस ने इस मामले में विभिन्न स्थानों से हिरासत में लिया है और उनसे अभी पूछताछ जारी है। यहीं पर एक और मामला सामने आ रहा है कि इनको इनकी जम्मू कश्मीर की लड़कियों से जो शादी कराने से पहले रोहिंग्याओं को बाकायदा rent agreement, ration card, SIM card बनाकर दिए जाते हैं और उनको पूरी तरीके से ऐसा दर्शाया जाता है कि ये जम्मू कश्मीर के ही रेजिडेंस थे और यहां पर रहकर ये जम्मू कश्मीर की लड़कियों से जब शादी कर लेंगे तो उनकी शादी के बाद या शादी के बाद से ये शुरू हो जाएगा, ये जम्मू कश्मीर के नागरिक हैं और इसके बाद जो इनसे जो संतानें पैदा होंगी वो जम्मू कश्मीर के ही नागरिकता उनके पास होगी। एक बड़ी साजिश, बड़ी बात चल रही है। भारतीय नागरिकता नागरिक बनाने वालों पर भी एक्शन बहुत तेज़ी से लिया जा रहा है। इस मामले में काफ़ी सारी चीज़ें सामने आई हैं और आपने सुना होगा कि जम्मू के आईजीपी ने किस तरीके से आपको सारी बातें बताई हमको, और लेकिन आप समझिए कि आईएसआई किस तरीके से, क्योंकि आईएसआई किसी भी तरीके से जम्मू कश्मीर में शांति बहाली नहीं चाहती है और सबसे बड़ा एजेंडा ये है कि अगर जम्मू कश्मीर की सत्ता को फिर से पलटना है, फिर से उस सत्ता को हिलाना है, तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा एक धर्म विशेष के लोगों की संख्या को बढ़ाया जाए और उसके लिए चाहे जो काम किया जाए। तो अब आईएसआई ने, जो पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई है, उसने पूरी तरीके से जो रोहिंग्या है उनको जम्मू कश्मीर में एंट्री कराना शुरू कर दिया है और लोकल लड़कियों से शादी कराने के बाद उनको जम्मू कश्मीर की नागरिकता दिलाने के साथ ही जम्मू कश्मीर के जो उनकी संतानें होंगी वो जम्मू कश्मीर के नागरिक हो जाएँगे और पूरे जम्मू कश्मीर को आने वाले समय में, आने वाले 10 सालों में, 12 सालों में फिर से इफेक्ट किया जा सके, इसको अभी से एग्जीक्यूट इस प्लान को किया जा रहा है जो जो पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी द्वारा। इसके साथ ही जितने रोहिंग्याओं को जम्मू कश्मीर में, अगर जो हमारे सूत्र बताते हैं कि जम्मू कश्मीर के अंदर अगर रोहिंग्याओं को इस तरीके से लड़कियों के साथ शादी करवा के बसाया जाएगा, वो रोहिंग्या स्लीपर सेल के रूप में भी जम्मू कश्मीर के अंदर काम करेंगे। यानी कि एक पुख्ता पुख्ता नेटवर्क आईएसआई खड़ा करने की फिराक में है। इस बहाने पहले शादी कराओ, फिर उसको अपने नेटवर्क में शामिल करो, फिर उनको फाइनेंस करो, फिर उनसे जम्मू कश्मीर के अंदर जो अपने गलत काम है उनको एग्जीक्यूट कराओ। गलत कामों में बहुत सारी चीजें हैं, हथियारों की सप्लाई है, आतंकवादियों को छिपा छिपाना है, आतंकवादियों को खुफिया एजेंसी को इसकी इंफॉर्मेशन देनी है पाकिस्तानी आईएसआई को, और सारी चीजें, क्योंकि जो वहाँ का आदमी है वहीं के इस्तेमाल करके उनको बसाने के बाद वहीं का नागरिक बना के उनसे काम लेना पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी का ये पूरा एजेंडा है। तो ये एक बड़ा मामला सामने आया है। सोचने की बात है किस तरीके से कितनी बड़ी प्लानिंग करके चल रहा है पाकिस्तान। तो ये सारी चीजें, हालाँकि खुद पाकिस्तान भुखमरी के कगार पर है, लेकिन वो जम्मू कश्मीर में आतंकवाद को फैलाना या भारत के अंदर आतंकवादियों को आतंकवादियों को भेजना नहीं छोड़ना चाहता है, चाहे वो उसके चाहे उसका सारा कुछ बिक जाए, चीन के चीन का हो जाए, चीन को बेच दे वो, लेकिन भारत के अंदर वो हस्तक्षेप अपना छोड़ना नहीं चाहता है। ये पूरी प्लानिंग का अब खुलासा हो चुका है और जल्दी ही कुछ और बड़े एक्शन जम्मू कश्मीर के के अंदर इस मामले में सामने आएँगे। अगर आपको मेरी खबर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखिएगा, इससे हमें ऊर्जा मिलती है। जय हिंद, जय भारत।